हेलो स्टूडेंट्स, मैं विकास आप सभी का एग्जाम मंथन पर स्वागत करता हूं। देखिए, हम ancient india पढ़ रहे थे और ancient india के अंतर्गत जो आज का हमारा टॉपिक है वो है कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष। ठीक है, इसे पढ़ने का अलग से कारण ये है कि देखिए, छोटी-छोटी चीज़ों में डिवाइड करके पढ़िए, उससे आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। मैं पाल वंश, प्रतिहार वंश और राष्ट्रकूट वंश आपको पढ़ाता, आपका डाउट इतना क्लियर नहीं होता कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष को लेकर, जितना अब आप इसे अलग से पढ़ेंगे उतना क्लियर होगा त्रिपक्षीय संघर्ष को लेकर। ठीक है, अलग से पढ़ाने का यही कारण है, वरना एक वीडियो में मैं भी खत्म कर सकता था। ठीक, तो आज हम पढ़ेंगे कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष। इसे अलग से पढ़ने का एक और कारण है। दूसरा देखिए, प्रतिहार वंश, पाल वंश और राष्ट्रकूट वंश ने कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया। चूंकि आगे हम पाल वंश, प्रतिहार वंश और राष्ट्रकूट वंश पढ़ने वाले हैं, इसीलिए सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष। इसे पढ़ लेंगे तो हमें थोड़ा आइडिया हो जाएगा इनकी राजधानी क्या थी, इनका क्षेत्र क्या था, ठीक है ना, इनके कौन-कौन से राजा महत्वपूर्ण थे, एक दो। ठीक, वैसे राजाओं वाली वीडियो मैंने अलग से करा दी है, फिर भी एक आइडिया लगा रहे। ठीक, तो इसीलिए हम सबसे पहले पढ़ेंगे कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष पर। देखिए, आखिरकार कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष क्यों हुआ, सबसे पहले ये समझिए। उससे पहले समझिए कन्नौज कहां पर है हमारा। देखिए, कन्नौज है ये वाला हिस्सा हमारा कन्नौज है, जो कि यूपी में पड़ता है कन्नौज। कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष होने का कारण देखिए, प्राचीन भारत नहीं बल्कि मेडिवल भारत, मेडिवल भारत छोड़िए, आज आप मॉडर्न में भी देख सकते हैं युद्ध होने का कारण क्या है। युद्ध होने का कारण क्या है? भूमि का विस्तार करना, भूमि का विस्तार करना, अपनी भूमि क्षेत्र को बढ़ाना। कोई भी राजा प्राचीन भारत में तब प्रतापी राजा कहलाया तब उसने अपनी भूमि का विस्तार किया, अपने क्षेत्र का विस्तार किया। ऐसा कोई राजा बताइए जिसके पास दो एकड़ जमीन हो और वो प्रतापी राजा कहलाया हो, नहीं हो सकता। कौन कहलाया, किसका भय बैठा? जिसने अ, अ, दूसरे राजाओं को हराया, उनकी जमीनें हड़पी और अपना विस्तार किया, उसे कहा गया प्रतापी राजा, ठीक है ना, महान राजा। तो यही था प्राचीन भारत। प्राचीन भारत छोड़िए, आज, आज आप अपने समय पर भी देख लीजिए, अ, जो हमारा वर्तमान चल रहा है उसमें भी क्या है, चीन की भी रणनीति कैसी किसी प्रकार की है, उसी प्रकार की, दो कदम आगे बढ़ना, एक कदम पीछे हट जाना, फिर भी अपना एक कदम तो बढ़ा ही लिया उन्होंने। तो इसी प्रकार की रणनीति है, ठीक है, भूमि का विस्तार करना। तो कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष का कारण भी कुछ इसी प्रकार रहा। भूमि का विस्तार कन्नौज पर ही क्यों करना चाहते थे, ये कारण बनना चाहिए। क्यों उन्होंने दक्षिण पर नहीं किया, क्यों उन्होंने उत्तर पर नहीं किया, कन्नौज पर ही क्यों किया? कन्नौज पर इसलिए किया, इसलिए किया क्योंकि कन्नौज उस टाइम पर सिल्क रूट हुआ करता था। सिल्क रूट का मतलब हुआ, मतलब है जैसे कि यहां से चीन से सिल्क जाता था कहां पर, पाकिस्तान, और इस वाले क्षेत्र में जाता था यूरोप वाले क्षेत्र में। तो ये वाला रास्ता पड़ता था कन्नौज वाला, क्योंकि उस टाइम पर यहाँ पर पहाड़ थे। वर्तमान में तो यहाँ से दर्रे सड़कें निकाल दी गई हैं, ठीक है, उस टाइम पर सड़कें और दर्रे तो थे नहीं, तो कहाँ से जाते थे, इस वाले क्षेत्र से होकर पाकिस्तान। उस टाइम पर पाकिस्तान भी नहीं था। कहने का मतलब है कि यहाँ से जितना भी सामान जाता था इस वाले क्षेत्र से होकर जाता था चीन का। सिल्क, सिल्क का उत्पादन सर्वाधिक चीन करता था उस समय पर, तो यहाँ से होकर जाता था। और यहाँ से क्या करते थे राजा, उनसे सोना लेते थे।
ठीक है ना, टैक्स के रूप में सोना लेते थे और बहुत ज्यादा सोना आता था, सिल्क आता था, ठीक है ना, खाद्यान्न आते थे। इसी कारण ये बहुत ही अमीर था, कन्नौज उस टाइम पर बहुत अमीर हुआ करता था, ठीक है। दूसरा, उपजाऊ जमीन के कारण महत्वपूर्ण था, उपजाऊ जमीन के कारण भी महत्वपूर्ण था, इसी कारण युद्ध हुआ कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष को लेकर, ठीक है, कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष को लेकर युद्ध हुआ। दूसरा कारण देखें, राजनीतिक कारण देखें तो राजनीतिक कारण हम अलग से पढ़ेंगे। तो ये था एक केवल आर्थिक कारण था कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष को लेकर, केवल आर्थिक कारण, वरना तो आप समझ सकते हैं। देखिए ये युद्ध 200 सालों तक चला, 200 सालों तक चला। अब आप बताइए, उन राजाओं ने जिन्होंने ये युद्ध शुरू किया वो कितने साल बाद, 30-40 साल बाद मर गए होंगे, ठीक है ना। भुगता किसने? उनकी आने वाली संतानों ने, उनकी आने वाली 2-3 पीढ़ियों ने उनसे भुगता 200 सालों तक। तो क्या फायदा रहा? क्या कन्नौज इतना पैसा दे सकता था, इतना खाद्यान्न दे सकता था? नहीं दे सकता था जितनी बर्बादी हुई, ठीक है ना। 200 सालों तक इस पर संघर्ष चला, मिला क्या? कुछ नहीं। तो यही था युद्धों का कारण, मिला कुछ नहीं था, केवल उन्हें अपना विस्तार करना था, अपने स्वाभिमान को ठेस ना पहुंचे। स्वाभिमान के ऊपर लड़ाइयां होती थी। स्वाभिमान का मतलब आप समझिए, महाभारत का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, जब द्रौपदी का चीरहरण हुआ तो महाभारत का युद्ध शुरू हुआ, ठीक है। जब महाभारत का युद्ध आधा हो लिया, पांडव बैठकर बात कर रहे थे, जब आ-, आपस में चर्चा हो रही थी तो द्रौपदी आई और द्रौपदी ने कहा वही अपनी पुरानी बात कि मेरा चीरहरण हुआ था, मैं बदला लूंगी। तो उसी समय पर भगवान श्री कृष्ण ने कहा, रुकिए देवी जी, रुकिए आप जरा, क्या आप ये समझती हैं जो अब ये महाभारत का युद्ध चल रहा है, जो महाभारत का वर्तमान में युद्ध चल रहा है, वो आपके चीरहरण के ऊपर चल रहा है? ये आप दिमाग में से निकाल दीजिए। अगर आपके चीरहरण के ऊपर चल रहा होता तो क्या एक शिष्य अपने गुरु को मारता, अपना भाई, एक चचेरा भाई अपने चचेरे भाई को मारता? कभी नहीं होता ऐसा, ठीक है ना। अब ये युद्ध आपके चीरहरण के तक सीमित नहीं है, चीरहरण तक वहां तक सीमित था, केवल आपने युद्ध शुरू कराया। अब तो ये स्वाभिमान का युद्ध चल रहा है कि उसने मेरे भाई को मारा, मैं उसके भाई को मारूंगा, ठीक है। गुरु ने मेरे भाई को मारा, अब मैं गुरु को मारूंगा, ठीक है। भीष्म पितामह को मार दिया, तो ये क्या आपका चीरहरण है? नहीं, ये स्वाभिमान की लड़ाई है अब, ठीक है। तो उसी प्रकार हमारा जो कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष था वो हुआ तो कन्नौज को लेकर, लेकिन एंड जो हुआ इसका 200 सालों के बाद कुछ और ही निकला। क्या, क्या निकला? मान लीजिए प्रतिहार वंश के किसी राजा को राष्ट्रकूट वंश के राजा ने मार दिया, फिर इनमें स्वाभिमान पैदा हुआ कि मैं इसे मारकर रहूंगा, जब इसने मारा तो इसने इसे मारा, बस इसी प्रकार 200 सालों तक लड़ाइयां चलती रही, मिला कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ये होते थे युद्ध, ठीक है, आप समझे होंगे। युद्ध शुरू होने का कारण कुछ और होता था और अंत होने का कारण कुछ और ही निकलता था, ठीक। तो कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष अब शुरू करते हैं। देखिए कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में तीन वंशों ने भाग लिया, प्रतिहार वंश, पाल वंश और राष्ट्रकूट वंश। जैसा कि प्रतिहार वंश जो था उसकी राजधानी उज्जैन थी, तो ये वाला क्षेत्र हमारा प्रतिहार वंश के क्षेत्र में आया।
बात करें पाल वंश तो उनकी राजधानी पाटलिपुत्र थी बिहार में, तो ये वाला क्षेत्र था हमारा पाल पालों का, ठीक है ना। नेक्स्ट हम बात करते हैं राष्ट्रकूटों की, तो राष्ट्रकूटों का जो क्षेत्र था वो था मान्यखेत, जो कि हमारा कर्नाटक में पड़ता है, थोड़ा बहुत तमिलनाडु वाला क्षेत्र, थोड़ा बहुत, ठीक है ना। मैंने यहाँ पर ऐसे ही डिनोट किया थोड़ा दिखाने के लिए, ठीक। तो राष्ट्रकूट वंश था कर्नाटक वाला, ये वाला कर्नाटक और तमिलनाडु क्षेत्र जो है दक्षिण भारत का, ये था राष्ट्रकूटों का, ठीक है। तो कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट वंशों ने भाग लिया, ठीक है ना। भाग क्यों लिया उसे समझिए। देखिए कन्नौज जो था उसे पहले महोदयश्री कहा जाता था, ये समझिए, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा अमीर था। उसके बाद यहाँ पर वर्धन वंश आया, ठीक है ना। कौन? वर्धन, जहां पर हर्षवर्धन, ठीक है ना, वर्धन वंश, हर्षवर्धन आया। हर्षवर्धन के बाद यशोवर्मन राजा बना जिसने हूणों को हराया था। उसके बाद हाँ, यशोवर्मन के आपको दो दरबारी याद रखने हैं, भवभूति और वाग्पति। भवभूति की रचना है मालती माधव और हर्षचरित्र, और वाग्पति की है गोड बहु, ठीक है ना। उसके बाद आयुध वंश आया, वर्धन वंश के बाद आयुध वंश आया, जिसका राजा बना इंद्रायुध। कौन बना? इंद्र आयुध, ठीक है ना। इंद्र आयुध जो था उसे धर्मपाल ने हराया, पाल वंश के राजा धर्मपाल ने उसे हराया और चक्रायुध को राजा बना दिया, जबरदस्ती, जबरदस्ती बना दिया, हरा के जबरदस्ती वाली बात हो गई, ठीक है ना, उसे राजा बना दिया। ये बात दो वंशों को समझ में नहीं, नहीं आई, उन्हें अच्छा नहीं लगा। कौन कौन? प्रतिहार वंश और राष्ट्रकूट वंश। उन्हें अच्छा नहीं लगा कि इंद्रायुध एक अच्छा राजा था, उसे इसने हराया, ठीक है, रा, राजनीति से किसने? धर्मपाल ने हराया और चक्रायुध को राजा बना दिया, ठीक है। ये बात प्रतिहार और राष्ट्रकूट वंशों को समझ में नहीं आई, उन्हें अच्छा नहीं लगा, तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने इससे युद्ध लड़ने की बात की, युद्ध लड़ने की बात की, ठीक है। युद्ध लड़ा गया कन्नौज में, इसीलिए इसे कहा गया कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष। ये था राजनीतिक कारण, ये था राजनीतिक कारण, ठीक है। कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष शुरू हुआ, इसका मतलब कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में सबसे पहले भाग किस वंश ने लिया? तो पाल वंश ने लिया। किस राजा ने लिया? धर्मपाल ने लिया, क्योंकि इसने ही छेड़ा ना इंद्रायुध को। तो सबसे पहले किस राजा ने भाग लिया? धर्मपाल ने। और किस वंश ने? पाल वंश ने। लेकिन सबसे ज्यादा शक्तिशाली कौन सा वंश था? तो सबसे ज्यादा शक्तिशाली था राष्ट्रकूट वंश। लेकिन जीता कौन? जीता प्रतिहार वंश, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। सबसे पहले भाग लिया पाल वंश ने, सबसे ज्यादा तगड़ा जो वंश था वो था राष्ट्रकूट वंश, लेकिन जीता कौन? जीता प्रतिहार वंश, ठीक है। जीता कौन? जीता प्रतिहार वंश, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं पाल वंश पर। सबसे पहले त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेने वाला वंश कौन सा? पाल वंश। इसका राजा कौन था जिसने भाग लिया? धर्मपाल था। इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। धर्मपाल की दो उपाधियां, परम सौगात और उत्तरापथ स्वामी, ठीक है ना, परम सौगात और उत्तरापथ स्वामी। इसने सोमपुरी विहार की स्थापना की थी, इसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी बिहार में, ठीक है ना। इसने नालंदा विश्वविद्यालय के लिए, के लिए 200 गायों को दान में दिया था और 200 गायों को दान में दिया था। किसने? धर्मपाल ने, ठीक है ना। ये चीजें आपको धर्मपाल से याद रखनी है, ठीक। फिर से रिपीट करता हूं, कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेने वाला प्रथम वंश था पाल वंश, ठीक है।
इसका जो राजा था वो था धर्मपाल, ठीक। धर्मपाल की उपाधि थी परम सौगात और उत्तरापथ स्वामी, परम सौगात उत्तरापथ स्वामी। इन्होंने बिहार में विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की, नालंदा विश्वविद्यालय के लिए 200 गायों को और 200 गांवों को दान में दिया, ठीक, और सोमपुरी विहार की स्थापना की, जिससे कि बौद्ध धर्म के लोग आए, यात्रा करें और ठहरें, आराम करें, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं प्रतिहार वंश। देखिए प्रतिहार वंश जो था इसने ही युद्ध जीता, 200 वर्षों तक युद्ध चला और जीता किसने? प्रतिहार वंश ने जीता, ठीक है ना। प्रतिहार वंश का जो पहला राजा जिसने कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया वो था हमारा वत्सराज। कौन था? वत्सराज। वत्सराज ने कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में सबसे पहले भाग लिया प्रतिहारों की तरफ से, ठीक है। लेकिन नागभट्ट द्वितीय, नागभट्ट द्वितीय इसने जीता कन्नौज को, इसने जीता कन्नौज को, यानी जब कन्नौज को जीता गया तब राजा कौन था? नागभट्ट द्वितीय ने कन्नौज को जीता और अपनी राजधानी बनाया। सबसे पहले कन्नौज को जीता नागभट्ट द्वितीय ने और अपनी राजधानी बनाया, ठीक है। बात करते हैं राष्ट्रकूट वंश पर, तो राष्ट्रकूट वंश का जो राजा था जिसने त्रिपक्षीय संघर्ष में सबसे पहले भाग लिया वो था ध्रुव, जिसकी उपाधि थी धारावर्ष, ठीक है ना। इसका जो राजचिन्ह था, जैसे कि आज आप देखते हैं कमल, ठीक है ना, हाथ, ये कैसे हैं? राज अपने चिन्ह है, ठीक है, अपनी पार्टियों के चिन्ह उस टाइम पर राज चिन्ह होते थे। तो उसी प्रकार इसका जो राज चिन्ह था वो था गंगा और यमुना की, ठीक है ना, गंगा और यमुना बहती हुई इसका राज चिन्ह था, ठीक है। राष्ट्रकूट वंश का प्रथम राजा था जिसने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया, ध्रुव, ठीक। ध्रुव ने त्रिपक्षीय संघर्ष में सबसे पहले भाग लिया, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, क्या-क्या चीजें एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं कि आखिरकार क्या कारण रहा त्रिपक्षीय संघर्ष में युद्ध होने का। देखिए सबसे पहले कन्नौज को महोदयश्री कहा जाता था, क्योंकि ये सबसे पहली बात तो आपको याद रखनी है, क्योंकि ये आ, अपना आर्थिक दृष्टि से बहुत ज्यादा अमीर था, आर्थिक दृष्टि से बहुत ज्यादा अमीर था कन्नौज, ठीक। कन्नौज आर्थिक दृष्टि से बहुत ज्यादा अमीर था, ये आपको याद रखना है। दूसरा, इसे क्या कहा जाता था? तो इसे महोदयश्री कहा जाता था। क्या कहा जाता था? महोदयश्री कहा जाता था। और स्थापना जो थी यहाँ पर किस वंश का शासन था? तो वर्धन वंश का, हर्षवर्धन का शासन रहा उस समय पर। उसके बाद यशोवर्मन आए जिसने हूणों को हराया। यशोवर्मन में क्या, यशोवर्मन के आपको दो जो दो वो दरबारी याद रखने हैं, भवभूति और वाक्पति। भवभूति की रचना है मालती माधव और हर्षचरित्र, वाक्पति की है गोड बहु, ठीक है ना। उसके बाद आया युद्ध, आयुध वंश। आयुध वंश का राजा, राजा था इंद्रायुध, ठीक है ना। इंद्रायुध को धर्मपाल ने हराया और चक्रायुध को जबरदस्ती राजा बना दिया, जिसके कारण ये बात हमारी प्रतिहार वंश और राष्ट्रकूट वंश को अच्छी नहीं लगी और उन्होंने युद्ध लड़ा किसके साथ? पालों के साथ। और कहां पर लड़ा गया? कन्नौज में लड़ा गया, इसीलिए कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष इसे नाम दिया गया। दूसरा, ये बहुत ज्यादा अमीर स्थान होता था क्योंकि इसे सिल्क रूट कहा जाता था, बहुत ज्यादा सोना आता था, इसीलिए यहीं पर यह लड़ाई लड़ी गई और इनाम के तौर पर इसे रखा गया कि जो जीतेगा उसे कन्नौज मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले भाग किसने लिया?
पाल वंश ने लिया, ठीक है ना। सबसे ज्यादा शक्तिशाली कौन सा वंश था? राष्ट्रकूट वंश था, ठीक है। जीता कौन? प्रतिहार वंश जीता, ठीक। आइए सबसे पहले बात करते हैं, प्रतिहार वंशों की राजधानी थी उज्जैन, उज्जैन राजधानी थी, लेकिन जीतने के बाद इन्होंने कन्नौज को राजधानी बना लिया, ठीक है ना। जीतने के बाद कन्नौज को राजधानी बना लिया प्रतिहारों ने, ठीक। राष्ट्रकूटों की राजधानी मान्यखेत कर्नाटक और थोड़ा बहुत तमिलनाडु वाला क्षेत्र, पालों की राजधानी पाटलिपुत्र जो कि हमारा बिहार वाला क्षेत्र है, ठीक है। सबसे पहला राजा जिसने कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में पालों की तरफ से भाग लिया धर्मपाल, ठीक है ना। प्रतिहार वंश की तरफ से सबसे पहले भाग लिया वत्सराज और राष्ट्रकूटों की तरफ से सबसे पहले भाग लिया ध्रुव ने, ठीक है ना। आइए एक एक पर बात कर लेते हैं, जैसे कि जैसे कि हमारा पालों की तरफ से सबसे पहले हमारा त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया पालों ने। पालों ने सबसे पहले त्रिपक्षीय संघर्ष में हमारा भाग लिया, ठीक है। देखिए पालों ने सबसे पहले त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया, ठीक। और कौन सा राजा था? वो था धर्मपाल, ठीक है ना। धर्मपाल इसकी उपाधि थी परम सौगात और उत्तरापथ स्वामी, परम सौगात और उत्तरापथ स्वामी इसकी उपाधियां थी। इन्होंने बिहार के विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की, 200 गाय, गायों और 200 गांवों को दान में दिया, किसके लिए? नालंदा विश्वविद्यालय के लिए, और सोमगिरी बिहार की स्थापना की। उसके बाद हम आते हैं किस पर? प्रतिहार वंश पर, ठीक है ना। प्रतिहार वंश का जो राजा सबसे पहले भाग लिया वो था वत्सराज, और जब जीता गया, जब जीता गया कन्नौज को, उस समय राजा था नागभट्ट द्वितीय, ठीक है। इसने जीता और कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया। बात करें राष्ट्रकूट वंश की, तो ध्रुव ने सबसे पहले राजा था जिसने कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया, जिसकी उपाधि थी धारावर्ष और इसका राजचिन्ह था गंगा यमुना का मेल, ठीक। तो ये था हमारा कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष। उम्मीद करता हूं आप सभी को समझ में आया होगा। देखिए कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष नहीं बल्कि कोई भी युद्ध हो उसका कारण शुरू होने का कुछ और होता था, खत्म होने का कुछ और होता था। आप देख लीजिए, आपने अलाउद्दीन खिलजी मूवी देखी होगी, उसका शुरू होने का कारण क्या था युद्ध का, ठीक है, एक महिला, ठीक, एक महिला अपनी खूबसूरती का कारण, लेकिन अंत किससे हुआ? उसकी मृत्यु से, ठीक। तो ये चीज आपको समझनी होगी, शुरुआत एक खूबसूरती से हुई और अंत उसी की खूबसूरती से हुआ, ठीक। कौन मरा? राजा मरे, आम जनता मरी, ठीक है, किसके ऊपर? एक महिला के ऊपर, ठीक। तो जो भी युद्ध होते थे कहीं ना कहीं उनमें जो मुख्य दो कारण रहते थे प्राचीन भारत मेडिवल इंडिया तक, क्या एक तो कोई सुंदर महिला होगी जिसके पीछे युद्ध हुआ होगा, दूसरा कोई भूमि का टुकड़ा होगा। महिलाओं के पीछे युद्ध होने का कारण यह था कि उनकी खूबसूरती, और कुछ मत समझना, उनकी खूबसूरती के पीछे ही हमेशा युद्ध हुए। दूसरा, भूमि का विस्तार करने के पीछे राजाओं ने युद्ध किए। शुरू होने का कारण हमेशा कुछ और रहा, लेकिन अंत किसी बात पर ही हुआ। अंत जो हुआ वो हमेशा बुरा ही हुआ, ठीक है, किसी का अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि आम जनता ही मरती थी, राजा तो एक दो मरे, आम जनता लाखों की तादाद में मरी, ठीक। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। ऐसे ही कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष 200 सालों तक चला। बताइए 200 सालों तक क्या मिला लोगों को लड़ने का, क्या मिला? कुछ मिला?
ठीक है, मतलब उनके बाबा परबाबा तक खत्म हो गए होंगे, मिला क्या? एक कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में इतनी लड़ाइयां, स्वाभिमान की, स्वाभिमान की, ठीक है ना। जैसे कि महाभारत का युद्ध शुरू हुआ किससे, किससे शुरू हुआ महाभारत का युद्ध? पांचाली से, लेकिन खत्म कहां पर हुआ? खत्म हुआ स्वाभिमान पर। उसने मेरे भाई को मारा, गुरु को मारा, ठीक है ना, कर्ण मरा, ये मरा, वो मरा, और अंत क्या हुआ? अंत बुरा हुआ, ठीक है, सबने खो दिया, अपने अपनों को खो दिया, और कुछ अंत नहीं हुआ। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। तो आपको बताना है वीडियो कैसी लगी। इसी प्रकार हम कहानी के रूप में पढ़ते रहेंगे, पूरी हिस्ट्री को कंप्लीट करेंगे, ठीक है, जितना हो सकेगा अच्छे से कंप्लीट करेंगे, ना कि एंशिएंट को बल्कि मेडिवल और मॉडर्न को भी। साथ ही साथ आप 10 बजे लाइव टेस्ट भी लगाते रहें, क्योंकि देखिए सिलेबस कभी खत्म नहीं होता है, क्योंकि सिलेबस कभी खत्म नहीं होगा। आप सोचो कि मेरा सिलेबस खत्म हो जाएगा, कुछ ना कुछ चलता रहेगा, आपका भी और हमारा भी, ठीक है। हम खत्म कर देंगे तो आप भी कुछ ना कुछ नया पढ़ना चालू कर दोगे फिर दोबारा से, ठीक है। तो आप ये सोचते हो कि हम प्रीवियस ईयर पूरा खत्म करने के बाद लगाएंगे, तो ये गलती ना करें, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर भी लगाते चलें, साथ ही साथ खत्म करते चलें, ठीक है, और साथ ही साथ अपना सिलेबस भी कर-, कवर करते चलें, ठीक। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक आप अच्छे से, अ, अपना इसको टॉपिक को खत्म कर देना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो हम प्रतिहार वंश, पाल वंश और राष्ट्रकूट वंशों को पढ़ेंगे, तो उससे पहले आपका ये कवर होना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अच्छे से करना रिवीजन। Thank you.